इसके लिए रीडिंग कैसे करनी है, सबसे पहला स्टेप जो हम हमेशा करते हैं that is to clear the deck. Deck को कैसे क्लियर करना है, देखिए आपको पहले भी बताया हुआ है, इंसेंस यानी कि अगरबत्ती, धूप बत्ती या आ, क्या कहते हैं सेज या पालो सांतो, आप कुछ भी लेके उसको आ, जला के जो उसका धुआँ निकलता है उसके ऊपर से आप सेवन टाइम्स ऐसे क्लॉकवाइज इसको घुमा सकते हैं। फिर इन कार्ड्स पे आप तीन बार नॉक करते हैं, एक दो तीन, टू क्लियर दी एनर्जीज। फिर इन कार्ड्स को दोनों हाथों के बीच में ऐसे रख के आप अपनी आँखें बंद करके इन कार्ड्स पे कंसंट्रेट करेंगे। जो आपके मन में क्वेश्चन है, जैसे फिलहाल के लिए है कि अभी आपकी लाइफ का purpose क्या है, ये जानने के लिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हम आर्कएंजल्स को इन्वोक करेंगे। And I would request all of you, अगर आपके पास डेक्स हैं तो आप प्लीज साइमल्टेनियसली से करते चलें, तो आपके लिए भी सहायक रहेगा। देखिए मेरा डेक ये रहा मेरे हाथ में, राइट। हमें कुछ भी नहीं, हाँ, क्योंकि हमें कुछ भी नहीं करना है, जैसा आपको बताया हमें इसको तीन बार नॉक करना है, एक दो तीन, राइट।
मैम मेरा।
अगर आप रेकी जानते हैं आप रेकी सिंबल्स ड्रॉ कर सकते हैं जैसे मैं करती हूँ, राइट। अब हम क्या करेंगे, हम अपनी आँखें बंद करेंगे। आप मेरी आवाज को सुन के अपने मन ही मन सेम बोलते रहिएगा, क्योंकि हम इस समय आर्कएंजल्स को इन्वोक कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों हाथों के बीच में इस प्रकार से अपना डेक रख ले, राइट।
मैम सीधा हाथ नीचे करेंगे।
ये आपके ऊपर है, देखिए कंफर्ट जोन देखते हैं इसमें हम, राइट।
Sir.
मेरा सीधा हाथ ऊपर है, उल्टा हाथ मेरा नीचे है। हम अपना कंफर्ट जोन देख के करते हैं, ठीक है।
Yes ma'am.
दोनों हाथों में इसको हम पकड़ लेंगे और अपनी आँखें बंद करके हम सबसे पहले आर्कएंजल माइकल को इन्वोक करेंगे। हे आर्कएंजल माइकल, मैं आपका आवाहन करती हूँ, आपसे प्रार्थना करती हूँ कि इस समय मेरे आसपास यदि कोई नकारात्मक ऊर्जा है तो आप उसे मुझसे दूर करें। इस समय मैं रीडिंग करने जा रही हूँ, तो आपसे सुरक्षा प्रदान करने का आग्रह करती हूँ। हे आर्कएंजल माइकल, आप मुझे सारी दिशाओं से सुरक्षा प्रदान करें।
आर्कएंजल यूरियल, अब मैं आपका आवाहन करती हूँ। मैं आपसे सही मार्गदर्शन की अपेक्षा करती हूँ। आपसे आग्रह करती हूँ कि जो भी मैं इन कार्ड्स में देखूँ उसे मैं सही प्रकार से समझ पाऊँ। मेरा मार्गदर्शन करें। हे आर्कएंजल गैब्रियल, मैं आपका आवाहन करती हूँ। आप हर चीज को सही प्रकार से प्रस्तुत करने में मेरी सहायता करें। मेरे शब्द, मेरे वचन बिल्कुल सही हों और सही दिशा की ओर मुझे ले जाएँ। मेरे कम्युनिकेशन में कोई फ्लॉ ना हो। आर्कएंजल गैब्रियल, जो गाइडेंस आप एंजल्स दे रहे हैं मैं उसे सही प्रकार से इंटरप्रेट कर सकूँ और कम्युनिकेट कर सकूँ। Thank you all the archangels, Archangels Gabriel, Archangel Uriel and Archangel Michael. Please shower your blessings. Thank you, thank you, thank you. अब इन कार्ड्स को शफल करेंगे और आप सब अपने लिए सिंगल कार्ड निकालेंगे कि अभी के लिए आपके लिए गाइडेंस क्या है, राइट? निकाल लिया आप सभी ने?
Yes ma'am.
राइट। अब देखिए, जैसे मेरा कार्ड ये आया है, हीलर। तो मेरा कार्ड आया है that you have the spiritual gift of healing and desire to share it with others. तो मेरे करंट सिचुएशन से बहुत कुछ मैच करता है, क्योंकि ही
मैम मेरी आई है टीचिंग।
तो इसमें आप अगर देखेंगे तो ये आपके लाइफ सिचुएशन से बहुत रेजोनेट कर रहा होगा।
बाकी ईशा जी ये आप बता पाएँगे कि करंट सिचुएशन के हिसाब से कितना मिल रहा है आपकी लाइफ से।
एक्चुअली मैम ऐसा है ना कि इसमें जैसे दिया हुआ है कि यंग पीपल, तो मेरे साथ में यंग पीपल भी हैं एंड हाँ ज्यादातर यंग पीपल ही है।
हम्म, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपकी वाइब्रेशन को ये पकड़ लेते हैं, तो जब हम रीडिंग निकालते हैं तो वो उससे मिलती जुलती ही आती है।
हाँ ये एक तो हम्म हम्म।
आरती जी आपका क्या आया?
एनर्जी हीलिंग में।
एनर्जी हीलिंग आया आपका। तो आपके इससे कितना ये रेजोनेट कर रहा है, कितना मिल रहा है आपकी सिचुएशन से?
यस।
हाँ जी आरती जी।
मैम मतलब मुझे कार्ड देख के थोड़ा समझ नहीं आ रहा कि उसमें मतलब बोल क्या रहा है, इसलिए।
देखिए, एनर्जी हीलिंग का मतलब है कि आपकी नेचुरली एनर्जी हील हो रही है। एबिलिटीज इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके लाइफ purpose का, जो आपकी नेचुरल हीलिंग एबिलिटीज हैं।
Yes
अब जैसे आपकी नेचुरल हीलिंग एबिलिटीज में क्या है कि आप बहुत इजीली, जैसे आप स्माइल करते हैं ना, तो आप चीजों को लेट गो करना जानते हैं, जितने आसानी से आप कर देते हैं। तो उस केस में हो क्या रहा है कि यही चीजें, यही एनर्जी आपकी आपको आगे ले जा रही है, और यही एनर्जी आपके जीवन का उद्देश्य भी है।
yes. Thank you ma'am.
ठीक है कि कोई चीज को पकड़ के नहीं रहना, जैसे आप स्माइल करते रहते हो तो वो ऑटोमेटिकली क्या होता है, अंदर से आप हील होते चले जाते हो।